इछले दस साल से पूरे नहीं किये उसका पूरा कच्चा चिठा सामने आ गया है यही प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं जिन्नोंने 2014 में जब चुनाव लड़ा तो उनका सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण वादा था देश के युवाओं को बहुत हुई बेरोजगारी की मार अब की बार मोदी सरकार मोदी जी ने वादा किया था या यह कहें कि 2014 में भी मोदी जी ने जुमला दिया था कि हम हर साल दो करोड नौकरियां देने वाले हैं लेकिन आज 10 साल बाद 2024 के इस जुमले पत्र में वो नौकरियों का आंकड़ा देने को भी तैयार नहीं है कहीं पर इस 75 पेज के डॉक्यूमेंट में यह आकड़ा नहीं दिया है मोदी जी ने कि 10 साल में कितने युवाओं को बेरोजगारी दी दी दूसरी बात प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने खुद देश के संसद में आकड़ा दिया है कि 10 साल के अंदर 20 करोड तो छोड़िये 2 करोड नौक्रियां तक पैदा नहीं हुई है मोदी जी ने तो आकड़ा नहीं दिया पर मैं आपको आकड़ा देती हूँ बेरोजगारी का आज भारत के इतिहास में 45 साल में सबसे जादा बेरोजगारी है आज भारत में यूथ इम्प्लॉइमेंट आल टाइम लो पर है युवाओं के आकड़ों को अगर हम देखने जाएं तो हमारे देश में 25 परसेंट युवा बेरोजगार है अगर हम ग्रेजूइट्स का इम्प्लॉइमेंट और अनिम्प्लॉइमेंट का आकड़ा देखने जाएं तो आज भारत देश में ग्रेजूइशन करने वाले 45 परसेंट युवाओं के पास रोजगार नहीं है ये हैं मोदी जी के दस साल के वादे ये है जो मोदी जी ने पिछले दस साल में इस देश के युवाओं के लिए किया दूसरा जो मोदी जी ने 2014 में वादा किया था जो उनका दूसरा सबसे बड़ा स्लोगन था जो उनका दूसरा सबसे बड़ा जुमला था बहुत हुई महंगाई की वार, अब की बार मोदी सरकार महंगाई कितनी कम हुई है, उसका तो आंकड़ा मोदी जी दे नहीं सकते है लेकिन अगर आप पिछले 10 साल के Consumer Price Index उठा के देखिए तो 10 साल में Cumulative रूप में, 10 साल में Total में, 2014 से 2024 तक भारत में 70 प्रतिशत महंगाई बढ़ी है, ये पूरे दुनिया के देशों में तर्की के बाद दूसरे नंबर पर है, भारत नौकरियों में उपर नहीं है, भारत आत्रिक विकास में आगे नहीं है भारत GDP में उपर नहीं है, लेकिन दुनिया के आकड़ों में, इंटरनेशनल आकड़ों में, महंगाई में दुनिया में नंबर दो पर मोदी जी ने भारत को पहुँचा दिया मोदी जी ने 2014 में एक और जुमला दिया था, उन्होंने कहा था, कि हम किसानों की आए को दुगना करेंगे ये दस साल पहले मोदी जी ने वादा किया था, आज इस वादे से भाग गए हैं, इस 75 पन्ने के डॉक्यूमेंट में, इस 75 पन्ने के जुमला पत्र में, आज मोदी जी ये कह भी नहीं पा रहे हैं आज भारतिय जन्ता कह भी नहीं पा रही है, कि हम किसानों की आए को दुगना करेंगे ये वो सरकार है, जिसने किसानों की आए को दुगना करना तो छोड़िये तीन किसान विरोधी काले कानून संसद में पास किये इन तीन किसान विरोधी काले कानूनों के खिलाफ महीनों तक देश भर से किसान दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे रहे साड़े साथ सो से जादा किसान शहीद हो गए, लेकिन मोदी जी फिर भी किसानों से नहीं मिले किसानों से वादा करके कि हम ये तीनों कानून वापस ले रहे हैं, हम MSP का कानून लेके आएंगे किसान अंदोलन को खतम करवाया, लेकिन आज तक मोदी जी MSP का कानून नहीं लेके आए जब दो महीने पहले किसान फिर से दिल ली आके शांती पूर्ण प्रदर्शन करना चाहते थे, तो देश के अंदर मोदी जी ने किसानों के विरोध में सरहद बना दी दो-दो-चार-चार फुट बड़े-बड़े कील लगा दिये, ऐसी सरहद बना दी, ऐसी तारें लगा दी, ऐसे कील लगा दिये, जो शायद भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पे भी नहीं मिलेंगे ऐसे किसान विरोधी सरकार का नित्रित्व कर रहे हैं प्रदान मंतरी नरेंदर मोटी जी और आज अगर आप इस जुमले पत्र को उठा के देखिए, तो कहीं पर भी फार्मर्स इंकम की बात नहीं है, दस साल में अपने वादे से मुकर गई भातिये चंता पाटी आप इस जुमला पत्र को उठा के देखिए, कहीं पर भी MSP के कानून की बात नहीं है, किसानों से अपने वादे को, दिये हुए वादे को मुकर गई भातिये चंता पाटी ना सिर्फ युवाओं के साथ अत्याचार हुआ, ना सिर्फ महेंगाई बढ़ी, ना सिर्फ किसानों के साथ अत्याचार हुआ, शिक्षा और स्वास्त के नाम पर भी भातिये जनता पाटी ने इस देश के लोगों को दोख़ा दिया युवाओं को क्या चाहिए? युवाओं को एक तरफ नौकरियां चाहिए और उससे पहले अच्छी शिक्षा चाहिए जहां एक तरफ अर्विन केजृवाल जी की सरकार है, दिल्ली में, पंजाब में आमादमी पाटी की सरकार है वो शिक्षा का बजट बढ़ाकर सरकारी स्कूलों को बहतर कर रही है, बच्चों को अच्छी शिक्षा दे रही है, वहीं पर मोदी जी के प्रधान मंत्री बनने के बाद देश के सरकारी स्कूल घट रही है, 2014 में पूरे भारत में मिलाकर 11 लाख सरकारी स्कूल होते थे, आज ये मोदी जी के 10 साल की सरकार के बाद ये आकड़ा 1 लाख स्कूल से कम हो गया है, और आज पूरे भारत में सिर्फ 10 लाख सरकारी स्कूल रह गए हैं। आज इस जुमला पत्र में मोदी जी कहते हैं, BJP कहती है कि हम अच्छी स्वास्त की सुविधा देंगे, आयुशमान भारत के माध्यम से देंगे, इस से बड़ा जुमला शायद इस पूरे जुमले पत्र में कहीं नहीं होगा, जिस आयुशमान भारत का डंका बजा रही है भारतिय जनतापाटी, पिछले साल में पूरे देश भर में आयुशमान भारत पर पूरा खर्चा मात्र आठ हजार करोड हुआ है, जो दिल्ली जैसे छोटे से राज्जी के भी स्वास्थ बज़ेट से कम है, दिल्ली का हेल्थ का बज़ेट साड़े नौ हजार करोड रुपे है पूरे देश में जिस आयुशमान भारत योजना के माध्यम से जुमले दिये जा रही है, कि हम स्वास्त की सुविधा देंगे, उस आयुशमान भारत पर पिछले साल मात्र आठ हजार करोड रुपया खच हुआ है, अरे आयुशमान भारत से इलाज कैसे देंगे, अगर हस्पताल ही नहीं होंगे, अगर हस्पताल नहीं होंगे, सूपर स्पेश्यालिटी हॉस्पि नहीं होंगे, टेस्टिंग की सुविधा नहीं होगी, तो आयुशमान भारत की स्कीम से लोग पैसे से इलाज करवाएंगे, लोग ड्रिप के माध्यम से पैसा चरवाएंगे, आज इस देश के लोगों को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने और भारतिय जनता पार्टी ने दस साल में अपने जुमलों के माध्यम से धोखा दिया है, आज इस देश की युवा बेरोजगारी से परिशान है, आज इस देश की ग्रहनी महंगाई से परिशान है, सिलेंडर का दाम 300 रुपे से 1200 रुपे पहुँच गया, डीजल का दाम 55 रुपे से 90 रुपे आज इस देश के हर परिवार को अपना खर्चा चलाने में दिक्कत हो रही है, आज किसान के पास अपनी फसल बेचने का तरीका नहीं है, अपनी आए बढ़ाने का तरीका नहीं है, आज बच्चों के लिए सरकारी स्कूल नहीं है, देश के किसी नागरिक के लिए स्वास्त की सुविधा नहीं है तो आज जो जुमला पत्र भारतिय जनता पार्टी ने रिलीज किया है देश के कोई भी लोग उस पर विश्वास नहीं करने वाले हैं दस साल में भारतिय जनता पार्टी के जुमलों को पूरे देश ने युवाओं ने देख लिया, महिलाओं ने देख लिया, ग्रहणियों ने देख लिया, और इस बार इन जुमलों के खिलाफ देश के लोग जरूर वोटा लेंगे, थैंक यू. देखिये जब आप दस साल सरकार चला चुके हैं, तो आप आने वाले समय के वादों की बात नहीं कर सकते, आपको अपने काम के आधार पर वोट माएना पड़ेगा, क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी में इतनी हिम्मत है, जो अर्विंद केज रिवाल जी ने 2020 के चिनाम में जो भोशना करी, क्या प्रधान मंत्री नहीं किया है तो मुझे वोट मत दो इतनी हिम्मत है क्या उन में नहीं है क्योंकि उनको भी पता है कि 10 साल पहले जो वादे किये थे उनको आज के इस गोशना पत्र से आज के इस जुमला पत्र से उनको गायब करना पड़ा है क्योंकि उनको भी पता है कि 10 साल में उन्होंने कोई काम नहीं किया है और उनको भी पता है कि आज देश की जनता उन पर विश्वास नहीं करते है कि देखिए मैं तो एक ही चोटा सा सवाल पूछूंगी कि 10 साल के बाद आपको वादे करने की जरूरत क्यों बढ़ रही है 10 साल के बाद अगर आपने काम किया है तो आप अपने काम के आधार पर वोट मांगिए आप सीना ठोक के कहिए कि जिन लोगों को हमने नौकरियां दी है वो हमें वोट देंगे जिन लोगों को हमने 24 गंटे बिजली दी है वो हमें वोट देंगे जिन युवाओं को हमने रोजगार दिया है वो हमें वोट देंगे अगर 10 साल के बाद भी कोई सरकार वाबे पर वोट मांग रही है तो उनकी सच्चाई पूरे देश के सामने आ रही है